किसी ने कहा है मां अगर सीचल छाया है पिता बर्गत है जिसके नीचे बेटा उन्मुक्त भाव से जीवन बिताता है जहें साथियों मैं सौरब आप सभी का स्वागत करता हूँ एक छोटी सी कहानी जो जिन्देगी में बहुत कुछ सिखाती है ये कहानी एक लड़के की एक लड़का पढ़ लिखकर बहुत बड़ा आदमी बन जाता है उसके पिता का स्वर्गवास भी हो जाता है बाद में मां हर तरह से काम करके उसे इस काबिल बना दिया कि वो एक अच्छी नौकरी करने लगता है और अच्छा धन भी कमा लेता है साधी के बाद पत्नी को मां से सिकायत रहने लगी कि वो इसके स्टेटस में फिट नहीं लोगों को बताने में उन्हें संकोच हुथा था कि उनकी मां या उसकी सास अनपढ़ है बाद बढ़ने पर बेटे ने एक दिन कहा मां मैं चाहता हूँ अब मैं इस काविल हो गया हूँ कि कोई भी कर्ज अदा कर सकता हूँ मां और तुम दोनों सुखी रहें इसलिए आज तुम मुझ पर किये गए अब तक सारे कर्ज सूद और प्याज के साथ मिला कर बता दो मैं वो आदा कर दो रहा फिर हम अलग-अलग सुखी रहेंगे मां ने सोंच कर उत्तर दिया बेटा ज़रा हिसाब लंबा है सोंच कर बताना पड़ेगा थोड़ा वक्त चाहिए बेटे ने कहा मा कोई जल्दी नहीं है तो चार दिन में बता देना रात हुई सब सो गए मां ने एक लोटे में पानी लिया और बेटे के कमरे में आई बेटा जहां सो रहा था उसके एक और पानी डाल दिया बेटे ने करवट ली मां ने दूसरी और भी पानी डाल दिया जिस और भी करवट ली माने उस ओर पानी डालती रही तब परशान होकर बेटा उठकर चीक कर बोला मा ये क्या है मेरे पूरे बिस्तर को पानी पानी क्यों कर डाला मा बोली बेटा तुने मुझसे पूरी जिंदगी का हिसाब बनाने को कहा था माई अभी ये हिसाब लगा रही थी कि मैंने कितनी रातें तेरी बच्पन में तेरे बिस्तर गिला कर देने से जाकते हुए काटी है ये तो तेली पहली लाथ है तू अभी से घबरा गया मैंने अभी हिसाब तो सुरू ही नहीं किया है जिसे तू अदा कर पाए माई की इस बात ने बेटे को खेदें को छख छोड़ के रख दिया फिर वो रात उसने सोचने में बुजार दी उसे ये एहसास हो गया कि माई का करज चीवन भर नहीं उतर सकता माई अगर सीतल चाया है तो पिता परगत है जिसके नीचे बेटा या बेटी उन्मुक्त भाव से चीवन बिताता है माई अगर अगर अपनी संतान के लिए हर्दुक उठाने को तैयार रहती है तो पिता सारे चीवन उन्हें पीता रहता है हम तो बस उनके लिए किये गए कारों को आंगे बढ़ा कर अपने हित में काम कर रहे हैं आके हमें भी तो अपने बच्चों से वही चाहिए ना क्या है इसमें गलत यही तो है कि हम भी अपने बच्चों से जो हमने किया है उनके लिए वही तो चाहते हैं इसलिए हमें अपने माता पिता की हमेशा सेवा करने चाहिए। किसी ने कहा है नीन अपनी भुला के सुलाया हमको, आशू अपने किरा के हसाया हमको, दर्द कभी ना देना उन हस्तियों को, उपर वालों ने माँ बाप बनाया जिनको। अगर आपको इस्टोरी अच्छी लगी हो, तो लाइक करिएगा, सेर करिएगा, अगर चैनल में नए हैं, तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना पुलिएगा, मिलते हैं, अगली मोटिवेशनल इस्टोरी में तब तक आपना ख्याल रखें, चैहिन चैभारत.